आदर्णी भगवान आप सभी को जानकारी है लगातार भारती शेर मार्केट में विदेशी निवेशकों की बिखवाली चल रही है वो तो आज IT सेक्टर ने भारती शेर मार्केट को समाला हुआ है नहीं तो आज भी मार्केट का मूंतो रोदलू बना होता बड़ी बात यह है कि नवंबर महिने में विदेशी निवेशकों की बिखवाली की जो रहतार है वो थोड़ी सी सुलो हो गई है उसके पीछे जो मूलभूत कारण समझ में आता है वो यह है कि डॉलर इंडेक्स में थकावट के संकेत दिखाई दे रहे हैं डॉलर में बहुत उच्छाला आ चुकी है तोड़ा सा डॉलर रिट्रेक्ट कर सकता है पुल बैक डिव है तो यदि आपको विदेशी निवेशकों का भविश्च में क्या रोजहान होगा इस बारे में अंदाजा अनुमाल लगाना है तो आप डॉलर नक्स को नजर पर रखिए यदि डॉलर उटता है तो भारती शेर मार्केट अपने आप भागेगा सबसे बड़ा सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर कोई चार्ट है तो वो डॉलर का है एक तरफ माने बर जब कि हम डॉलर गिर जाए ऐसी उम्मीद लगाए बैठे हैं तो दूसरी तरफ मुझे खत्रे की घंट बचाना बहुत जरूरी है दरहसल चाइनीज करंसी डिवैल्यू कर रहा है चीन चीन का कहना है कि ट्रम पाएंगे वो अधिक इंपोर्ट ड्यूटी जड़ेंगे तो चाइनीज माल हो जाएगा महंगा तो बचें कैसे चाइनीज करंसी को सस्ती कर दो तो जो ड्यूटी है उ तो संभावना है कि भारतिये एक्सपोर्ट भी अमेर्की मार्केट में कॉम्पिटिटिव बना रहे ऐसा सोनश्चित करने के लिए रिजर्व बेंक मध्यम से लंबी अबधी में रुपिये का गिरना एलाउग कर दे तो रुपिया फंडामेंटली वीक रहेगा ये बात की तलाशने हैं हमने जो है अंधा होकर निवेश नहीं करना है देखिये महोदय 27 सितंबर को जब मार्केट 26,000 के ऊपर खड़ा था तब सब को खरीदना था उस दोरान मैं लगा तारे लोगों से निवेदन करता था कि बेच लीजिए बेच लीजिए गा तो बेचने के वज को पकड़ने के लिए तैयारी अभी के अभी कर लीजिए शेर मार्केट की इस उठा पटक में यदि आपको मौ के पकड़ने की कला सीखनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्श में लिंक दी गई है उस पर क्लिक करके अपने पसंद दीदा आत्मेर और इंवे कि अरॲंतर और ग्सेवराया है झाय झाल मौ क क्लिक क्लिक की लादी मौ को ऩपगने की वीए फैस उनला